देश भर में होट सेट बन चुके मंडी संसदी एक शेतर से आज भाजपा प्रत्याशी कंगना रनाथ ने अपना नामांकन पत्र निर्वाचन अधिकारी अपूर्व देवगन के समक्षित दायर करते हैं नामांकन से पहले भाजपा ने पडल मैदान से लेकर डीसी आफिस तक मेगा रोडशो निकाला इस रोडशो में हजारों की संख्या में भाजपा की कारेकरता शामिल हुए और नाजिते गाते पूरे शहर में नारे लगाते हुए डीसी आफिस के गेट तक पहुँचे मेगा रोड शो के माधम से कहीं न कहीं भाजपा ने खाल ही में खुई कांग्रेस की नामांकन रैली का जवाब देने का प्रयास भी किया इसके बाद कंगना रनौत पूर्व सीयम एवम नेता प्रतिबाफ जैराम ठापुर भाजपा परदेशा अध्यक्षिर डॉक्टर राजी बिंदल और अपनी माता संगत निर्वाचन अधिकारी के समक्ष पहँच कर अपना नामांकन पत्रत दाखी किया आज मैंने मंडी इसान भाजपा प्रतियाशी के रूप में भाजपा से तो इसलिए आप देख सकते हैं कि लोग बहुत ही उत्साहित है और एक त्योहार की तरह यहां पर महौल बना है सारे वोटर्स है और यह सारे जो है देश के जो स्वर्निम काल का एक थास बन रहा है उसमें भागीदार है उसमें हिस्सा लेने आए हैं तो यह अवश्य ही इस फिल्ड में भी मुझे सफलता मिली है और भात्य चंता पार्टी जो है वो आज विश्व की सबसे बड़ी पार है अज़ुत करते फुलित सुब घर दो भुट जो वोञा संथ आड़ शूच्षार शूट व्यान। अच्छाचार डियाथ डूंपट ट्रीजुन निड़न इड़ल्यू कुछिक भाव झाल्ड़ वीजनी पाव झाला तूचिक टूचुन और इटीज अपूचिक अड़ंगा कुरिक अटूच दूचुन धिचू को इंप लूचिन इक ट बन्हेल टनिस बेटलिफ टॉइल से खिर्ट रॉर्ष रष्ट लाटिए अ निर्डश लीनिवें धूल has been accredited with Khello India Residential Academy of Table Tennis and Weight Lifting HPC as set up a cricket training center in school. School is providing all the facilities including sonar, ice bath, screen baths, jacuzzi, physiotherapy within the campus. Best results in grades 10 and 12. many students have selected in different medical and engineering colleges also got placement in national and international level school provides great platform for robotics through atal finland awarded with international school award three times and microsoft showcase school two times greatest achievement is to have him and rishika and sky observation school is ready to provide training to each and every child of school to get ready to face difficulties of 21st century